हेलो बच्चों, नमस्कार, प्रणाम, आदाब। मैं रमोद कुमार, आप सभी का मेरे YouTube channel Ramod sir biology में स्वागत है। आ जाओ सब, कहाँ है, जुड़ जाओ। आज इकहत्तर नंबर सेट के साथ मैं शुरू शुरू कर रहा हूँ, ठीक है, 71। आइए देखते हैं। जैविक सिस्टम, लिविंग सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज कैटलिस्ट करने के लिए करने में उत्तरदायी पदार्थ। जैविक क्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ, उत्तरदायी का मतलब उत्तरदायी पदार्थ कौन है? इसको उत्तरदायी पदार्थ कौन है? तो ये एंजाइम है। एंजाइम का क्या काम है? आप कैटलिस्ट का काम समझते ही हो। कैटलिस्ट का मतलब हो गया कि वो प्रतिक्रिया के, रासायनिक प्रतिक्रिया की गति को ज्यादा करता है और कम भी करता है। तो एंजाइम भी क्या करता है? प्रक्रिया की गति को बढ़ाता भी है और कम भी करता है। तो ये कैटलाइज, कैटलाइज का मतलब उत्प्रेरक, उत्प्रेरक, उत्प्रेरक का काम कौन करता है? एंजाइम करता है। बैक्टीरिया की खोज कौन किए हैं? ल्यूवेनहॉक, ल्यूवेनहॉक। डीएनए का खोज कौन किए हैं? फ्रेडरिक मीसर, मीसर। और प्रोटीन का संभवतः बर्जिलियस, एग्जैक्ट हमको याद नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर, क्या हो गया? एंजाइम हो गया। क्लियर। वृद्धावस्था एवं काल प्रभाव, काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विद्या को कहते हैं। बुढ़ापा का अध्ययन एकदम स्पष्ट समझ लो। वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विद्या को क्या कहते हैं? ज्ञान प्राप्त करने की विद्या को क्या कहते हैं? तो जेरेंटोलॉजी। क्या कहेंगे? जेरेंटोलॉजी। क्या कहेंगे? जेरेंटोलॉजी, ठीक है। ऑन्कोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? कैंसर का अध्ययन होता है। किसका अध्ययन? कैंसर का अध्ययन। टेराटोलॉजी में शरीर विकास में, शरीर विकास, शरीर विकास में आने वाली, आने वाली असमानताओं का अध्ययन।
असमानताओं का अध्ययन। शरीर विकास में आने वाली असमानताओं का अध्ययन क्या कहलाता है? टेरेटोलॉजी। ठीक है, और वृद्धावस्था काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विद्या को क्या कहते हैं? जेरेंटोलॉजी। ऑन्कोलॉजी कैंसर का अध्ययन, टेरेटोलॉजी शरीर विकास में आने वाली असमानताओं का अध्ययन, और ऑर्निथोलॉजी क्या है? पक्षियों, पक्षियों का अध्ययन। क्या है? पक्षियों का अध्ययन, ऑर्निथोलॉजी। क्लियर? तो इसमें क्या हो गया? जेरोंटोलॉजी। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, पूरा नाम लिख देते हैं, बाय नेचुरल सिलेक्शन, सिलेक्शन प्राकृतिक, इसका हिंदी होगा प्राकृतिक चयन द्वारा जीवों का विकास। विकास यह किनके द्वारा लिखा गया? डार्विन के द्वारा। और the origin of species by natural selection, यहां द नहीं लगेगा, ठीक है। और ये आपका हो गया प्राकृतिक चयन द्वारा जीवों का विकास, किनके द्वारा? डार्विन के द्वारा। इसका इन्होंने रचना कब की थी? अठारह सौ उनसठ ईस्वी में, ठीक है। लिनियस एक पुस्तक लिखे हैं क्या? Systema nature, Systema Nature Linnaeus के द्वारा लिखा गया बुक है। लेमार्क के द्वारा लिखा गया बुक कब है? फिलोसफिक जूलॉजिक, फिलोसफी जूलॉजिक कब लिखे थे? तो ये 1809 ईस्वी में, ठीक है। और मेंडल को आनुवांशिकी के फादर कहते हैं, आनुवांशिकी के पिता क्या कहेंगे? आनुवांशिकी के पिता। तो the origin of species by natural selection, प्राकृतिक चयन द्वारा जीवों का विकास, पूरा किताब का नाम है। कौन लिखे हैं? ये चार्ल्स डार्विन लिखे हैं। लीनियस लिखे हैं सिस्टेमा नेचर, इनको फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहते हैं, यानी वर्गीकरण का पिता। लेमार्क फिलोसफिक जूलॉजिक लिखे 1809 ईस्वी में, इनका भी संबंध इवोल्यूशन से है। और डार्विन को आनुवांशिकी के पिता कहते हैं। क्लियर?
नेक्स्ट आइए, निम्न में से कौन एक वास्तविक मछली है? देखो यहाँ फिगर लगा हुआ है, वास्तविक मछली नेचुरल फिश कौन है? तो वास्तविक मछली कैट फिश है। इसको क्या बोलते हैं? मांगुर भी बोलते हैं, मांगुर मछली, ठीक है। और ये मछली मत्स्य वर्ग का है। रजत मीन जो है ये आपको है अर्थोपोडा का है, आर्थ्रोपोडा। क्रेफिश भी क्या है? आर्थ्रोपोडा ही है। और जेलीफिश क्या है? सिलेंटरेटा, सिलेंटरेटा या इसी को बोलते हैं निडेरिया। क्या बोलेंगे? निडेरिया। तो इसको सिलेंट्रेटा या निडेरिया ग्रुप भी बोलते हैं, ठीक है। तो जेलीफिश ये तीनों के तीनों रजत फिश, रजत फिश, क्रेफिश, जेलीफिश, इसमें फिश लगा हुआ है लेकिन ये वास्तविक नहीं मछली है। स्टार फिश होगा, ठीक है। उसके बाद ये सब जो है मछली लगा हुआ है लेकिन ये मछली नहीं है। लेकिन कैटफिश जो है ये वास्तविक मछली है, ठीक है। तो आपसे एग्जाम में पूछता है कौन वास्तविक मछली है कौन नहीं है, तो कैटफिश, डॉग फिश ये दोनों वास्तविक मछली है और बाकी जितना भी फिश है सब वास्तविक मछली नहीं है। फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नत्रजन स्थिरीकरण जीवाणु क्या होते हैं? और फलीदार का मतलब दाल वाला पौधा के जड़ में जो बैक्टीरिया पाया जाता है, ये जीवाणु जो पाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? राइजोबियम। क्या बोलेंगे? राइजोबियम, ठीक है। और ये राइजोबियम जो है जड़ वाला पौधे के जड़ के गांठ में रहता। दोनों में क्या है? सहजीवी संबंध है, सिम्बायोसिस, सिम्बायोसिस, सिम्बायोसिस। सिम्बायोसिस का मतलब हो गया कि दोनों को बेनिफिट होता है, दोनों को फायदा होता है। क्या फायदा होता है भाई? तो आप देखिएगा कि जड़ वाला पौधे के, दाल वाला पौधे के जड़ के गांठ में राइजोबियम बैक्टीरिया रहता है, वह राइजोबियम को रहने के लिए जड़ वाला पौधा जगह देता है, दाल वाला पौधा जगह देता है। बदले में राइजोबियम क्या करता है, दाल वाला पौधा वायुमंडल में जो स्वतंत्र नाइट्रोजन है उसको नहीं ले पाता है, तो इसको ये नाइट्रेट में कन्वर्ट कर देता है, जिससे पौधे को आसानी से ले लेते हैं। तो सहजीवी संबंध का मतलब होता है दोनों को लाभ होता है। सहजीवी संबंध में क्या होता है? दोनों को लाभ होता है, बोथ आर बेनिफिटेड, दोनों को लाभ होता है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? सहजीवी संबंध।
मृतोपजीवी का मतलब होता है सड़े गले पदार्थों से, सड़े गले सड़े गले पदार्थों से भोजन प्राप्त करना। और इसका एग्जाम्पल है क्या है, ये आपको कवक, कवक जिसको फंगी बोलते हैं, फंगी। और मृतोपजीवी को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? सेप्रोफाइट्स, सेप्रोफाइट्स। ठीक है, तो ये सड़े गले पदार्थों से भोजन प्राप्त करेगा। जैसे देखिएगा कवक जहां भी होगा, फंगस जहां भी निकलेगा, सड़े गले पुराना जो पड़ा हुआ है, सड़ रहा है, गल रहा है, वहीं पर निकलेगा। ठीक है। पराश्रयी, पर आश्रय, दूसरे से आश्रय लेना, पराश्रयी, दूसरे से रहने के लिए जगह लेना, पराश्रयी। पराश्रयी का मतलब दूसरे से आश्रय लेना। परजीवी दूसरा हो गया, पर ये सिर्फ आश्रय लेता है दूसरे से। अब पैरासाइट हो गया, जो आश्रय रहने के लिए और भोजन दोनों लेगा उसको हम परजीवी कहेंगे, पैरासाइट कहेंगे। जैसे हम लोग के माथा में जू होता है, या जोंक हो गया, या बग हो गया, ये सब परजीवी होते हैं, पैरासाइट होते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो गया, फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नत्रजन स्थिरीकरण जीवाणु को क्या कहते हैं, वो सहजीवी संबंध होता है। और कौन सा बैक्टीरिया होता है, राइजोबियम बैक्टीरिया होता है। निम्न पादपों में से किसका संग्रह अंग तना नहीं है? आप फिगर देख सकते हो, कौन तना नहीं है, जड़ है। ठीक है, तो आप देखो गन्ना, अदरक, आलू सब क्या है, तना है। स्वीट पोटैटो क्या है, जड़ है। ये आपको ट्यूबरस रूट, ट्यूबरस रूट, कंदिल जड़, कंदिल जड़ है। कंदिल जड़ का मतलब होता है कि ये जो तना है, ये, ये जो जड़ है, ये तना के गांठ से निकलता है, नोड से निकलेगा। नोड मतलब संधि। जैसे मान लो कि ये तना है, आप देखिएगा गन्ना वगैरह में इस तरह का स्ट्रक्चर ऐसे, इसको बोलते हैं नोड, संधि। ठीक है, और दो नोड के बीच की दूरी को बोलते हैं इंटरनोड, यानी पर्व संधि।
ठीक है, दो नोड के बीच की दूरी इंटरनोड। तो देखिएगा इसमें जो है ये जड़ जो है तना के नोड से निकलता है और भोजन संग्रह के कारण अनियमित आकार का होता है। शकरकंद का, स्वीट पोटैटो का आकार जो है ये अनियमित होता है, उसका आकार नियमित नहीं होता है। ठीक है, तो ये हो गया स्वीट पोटैटो शकरकंद, और ये कार्बोहाइड्रेट का बहुत बड़ा स्रोत है। तो ये शकरकंद जो है जड़ का एग्जाम्पल है। और जड़ का एग्जाम्पल में क्या हो गया, मूली, गाजर, शलजम और चुकंदर, ये सब भूमिगत तरह थी जड़ के एग्जाम्पल है। गन्ना हो गया, अदरक हो गया, आलू हो गया, उसके बाद ओल, ओल, अरबी, लहसुन, प्याज, ये सब क्या हो गया, तना हो गया। ये सब क्या हो गया, तना हो गया। ये सब तना हो गए और ये हो गए जड़ हो गए। क्लियर। निम्न में से कौन सा एक जीव अन्य तीन जीवों के वर्ग से नहीं आता? अब देखो चला, ये चारों के चारों देखिएगा तो अर्थोपोडा ग्रुप का है, लेकिन अर्थोपोडा में भी बहुत से ग्रुप है। ठीक है, तो अर्थोपोडा में ये बरूथी, बिच्छू और मकड़ी, ये तीनों आता है एरेकिनाडा, एरेकिनाडा ग्रुप, एरेकिनाडा ग्रुप। तो बच गया कौन, केकड़ा, ये अलग है। ये कौन सा ग्रुप है भाई? तो ये मलेकोस्ट्रेका, मलेकोस्ट्रेका, मलेस्ट्रेको, मलेस्ट्रे, मलेकोस्ट्रेका ग्रुप का है केकड़ा। एरेकिनाडा ग्रुप का बिच्छू, बरूत, मकड़ी और बिच्छू, ये तीनों एक ग्रुप का है। और केकड़ा जो है मलेकोस्ट्रेका ग्रुप का है। तो तीनों में से भिन्न क्या है, केकड़ा भिन्न है। ठीक है, ये सब अर्थोपोडा ही है। अर्थोपोडा में कई ग्रुप होता है, उस ग्रुप का ये भी है। क्लियर। निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता है? कौन पक्षी वर्ग में नहीं है, कौन पक्षी नहीं है? तो आप ऑप्शन पढ़ के भी बता सकते हो। इसमें पक्षी कौन नहीं है? चमगादड़ पक्षी नहीं है। ये क्या है?
स्तनधारी। ये बच्चा को जन्म देता है और दूध भी पिलाता है, ये क्या है? स्तनधारी है। और बाकी जितने भी हैं ये सब क्या है? पक्षी हैं। पक्षी में भी दो गो, उड़ने वाला और दौड़ने वाला। रेटाइटी और कैरिनाइटी। रेटाइट दौड़ने वाला में हो गया कीवी, शुतुरमुर्ग, एमू। अब बाकी उनको छोड़ दीजिए तो बाकी सब उड़ने वाले हो गए, मुर्गा मुर्गी बतख कबूतर सब उड़ने वाले। क्लियर? तो इसमें चमगादड़ क्या है? ये पक्षी नहीं है, ये स्तनधारी है। निम्न में से जीवित प्राणियों का कौन सा समूह एक ही स्पेसीज से संबंधित है? ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से जीवित प्राणियों का कौन सा समूह एक ही स्पेसीज से संबंधित है? अब देखो, छिपकली, मगरमच्छ, सांप अलग अलग स्पेसीज है, फाइलम एक ही है। कबूतर, पेंडुकी एक है लेकिन तीतर अलग है। चीता, बिल्ली एक है लेकिन शेर अलग है। तो यहाँ क्या हो गया? निम्नलिखित में से जीवित प्राणियों का कौन सा समूह एक ही स्पेसीज से संबंधित है? एक ही स्पेसीज से मतलब एक ही जाति से, एक ही वर्ग से संबंधित है। ठीक है, तो इनमें से कौन हो जाएगा भाई? तो ये चीनी, अमेरिकी, भारतीय और काले अफ्रीकी, ये एक ही स्पेसीज है। कौन है? होमोसेपियंस। होमो सेपियंस, होमोसेपियंस किससे संबंधित है सब? होमोसेपियंस। सब मानव है होमोसेपियंस से, खाली रंग रूप अलग अलग है, कोई काले है, कोई गोरे है, कोई नाटे है, कोई लंबे है, किन्हीं का बाल घुंघराला, किन्हीं का नाक चपटा है, तो होमोसेपियंस ही। लेकिन बाकी सब में दो मेल खाते हैं, बाकी कोई मेल नहीं खाते हैं। तो क्या हो जाएगा? चीनी, अमेरिकी, भारतीय और काले अफ्रीकी लोग। राइबोजाइम्स होते हैं। राइबोजाइम्स किसको बोलेंगे भाई? तो आरएनए को राइबोजाइम्स भी बोलते हैं, आरएनए को राइबोजाइम्स भी बोलते हैं। राइबोज, कहीं कहीं राइबो लिखा रहा, ribose nucleic acid, ribose nucleic acid, DNA, deoxy ribose nucleic acid, nucleic acid, ठीक है। तो राइबोजाइम क्या होते हैं? आरएनए को राइबोजाइम भी कहते हैं, ठीक है। और राइबोज न्यूक्लिक एसिड या एक धागा का बना होता है, एक धागा सिंगल स्टैंडर्ड होता है। और यह क्या होता है? डबल स्टैंडर्ड, double helix, double helix. DNA double helix का होता है, आरएनए सिंगल हेलिक्स का होता है, एक धागा का होता है, ठीक है। आरएनए में क्या क्या होता है? एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, साइटोसिन और यूरासिल, यूरासिल बेस होता है। डीएनए में क्या होता है? तो डीएनए में हो गया एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थाइमिन, थाइमिन। तो ये आपको डीएनए में जो है थाइमिन होता है, आरएनए में थाइमिन नहीं होता। आरएनए में क्या होता है? यूरासिल होता है। तो राइबोजाइम्स क्या होते हैं? आरएनए को ही हम लोग राइबोजाइम्स भी कहते हैं। क्लियर? प्रत्यस्थ इलास्टिक ऊतक जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहता है, यानी हड्डी को हड्डी से कौन जोड़ने का काम करता है? स्नायु लिगामेंट हड्डी को हड्डी से जोड़ने का काम करता है। एक होता है टेंडन, टेंडन या क्या करता है? हड्डी को मांसपेशी, हड्डी को मांसपेशी से जोड़ता है। और टेंडन को क्या बोलते हैं? कंडरा बोलते हैं। क्या बोलेंगे? कंडरा बोलते हैं। टेंडन को क्या कहते हैं? कंडरा कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आइए, सूची वन और सूची टू को मिलाइए। उपरोस्थि, हिंदी में याद रखिएगा तो ये बड़ा मुश्किल है। उपरोस्थि को बोलते हैं ब्रेस्ट बोन, शत्रु को बोलते हैं कॉलर बोन, कॉलर बोन। जानु फलक को बोलते हैं नी कैप, जानु फलक को बोलते हैं नी कैप, और स्कंद फलक को बोलते हैं ये आपको शोल्डर ब्लेड, Shoulder blade, shoulder blade. अब देखो ब्रेस्ट बोन यहाँ ये स्टर्नम होता है, तो ब्रेस्ट बोन क्या हो गया? स्टर्नम। एक के चार, तो एक के चार एक के गो सी नंबर में है। कॉलर बोन को बोलते हैं क्लेविकल, तब बी का हो गया सी। नी कैप को बोलते हैं पटेला, तो सी का हो गया दो। और स्कंद फलक शोल्डर ब्लेड को बोलते हैं स्कैपुला, तो ये तीन हो गया। ठीक है, तो ये चीज को याद रखिएगा आप। उपरोस्थि ब्रेस्ट बोन, ये यहाँ स्टर्नम जहां से जुटा हुआ होता है, रिब बोन। कॉलर बोन ये यहाँ की हड्डी, इसको सुंदरता की हड्डी भी बोलते हैं। कॉलर बोन को, एक क्लेविकल को सुंदरता की हड्डी बोलते हैं, एक इधर होता है एक इधर होता है। ठीक है, और जानू पलक नी कैप, ये देखो यहाँ पर होता है, घुटना में होता है, आगे पीछे मुड़ते रहता है, जिसको पटेला बोलते हैं। और स्कंद फलक जिसको शोल्डर ब्लेड बोलते हैं, ये हो गया स्कैपुला। तो इसका आंसर हो गया चार एक दो तीन। क्लियर। मानव शरीर में ऑक्सीजन का अभिगमन होता है। जैसे हम ऑक्सीजन सांस लेते हो तो सबसे पहले कहाँ जाएगा? फेफड़ा में जाएगा। अब फेफड़ा में वहां से हेमोग्लोबिन प्रतिक्रिया करेगा ऑक्सीजन से, ऑक्सी हेमोग्लोबिन बनाएगा। अब फिर ब्लड के साथ कहाँ चल जाएगा? सेल में, सेल में कोशिका ऊतक में जाएगा। तो सबसे पहले फेफड़ा कहाँ आया? हवा कहाँ आया? ऑक्सीजन कहाँ आया? फेफड़ा में। उसके बाद कहाँ गया? रक्त में। उसके बाद कहाँ गया? ऊतक में। तो दो एक तीन, सबसे पहले फेफड़ा, ब्लड और ऊतक, तो दो एक तीन आंसर होगा। दो एक और तीन इसका आंसर हो जाएगा। तो तेरह का हो गया आपको सी नंबर। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? नियासिन पेलेग्रा, इसको क्या बोलते हैं? Vitamin B three. Thiamine beri beri, इसको बोलेंगे vitamin B one. Vitamin D इसको बोलेंगे बायोलॉजिकल नेम कैल्सीफेरॉल। विटामिन के को बोलते हैं फिलोक्विनोन। और विटामिन के की कमी से क्या होता है? रक्त का थक्का नहीं बनता है। क्या होता है? रक्त का थक्का नहीं बनता है। यानी नियासिन से पेलेग्रा, थायमिन से बेरी बेरी, विटामिन डी से सूखा रोग, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? रिकेट्स बोलते हैं। बच्चों में क्या होता है? रिकेट्स होता है। क्या होता है? रिकेट्स होता है। ठीक है, तो ये हो गया है आपका विटामिन के से बांझपन नहीं होता है, बांझपन नहीं होता है, स्टेराइलस नहीं होता है। ये बांझपन किससे होता है? ये होता है विटामिन ई से, ठीक है। अब विटामिन ई को क्या बोलते हैं? सुंदरता का विटामिन। क्या बोलेंगे? सुंदरता का विटामिन। और इसका बायोलॉजिकल नेम क्या हो जाएगा? टोकोफेरॉल। क्या हो जाएगा? टोकोफेरॉल। क्लियर? तब विटामिन के से रक्त का थक्का नहीं जमता, यही आंसर आपका सही सुमेलित नहीं है। एक नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से खून का थक्का धीरे बनने की बीमारी होती है? तभी बताया विटामिन के से। विटामिन सी से क्या होता है? एस्कर्वी होता है। विटामिन डी से रिकेट, सूखा रोग, सूखा रोग होता है। विटामिन ई से जनन क्षमता की कमी होता है और विटामिन के से रक्त का थक्का नहीं जमता है, ठीक है। विटामिन सी का बायोलॉजिकल नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल और विटामिन ई का क्या हो गया? टोकोफेरॉल। क्या हो गया? टोकोफेरॉल। क्लियर? तो मेरा वीडियो कैसा लगा इसको लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। फिर मिलते हैं अगले क्लास में अगले सेट के साथ। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।